बड़ी खबर हर्याना से और हर्याना के सीम नायब सैनी ने भी शेल जाके अंदेखी का सवाल उठाया था तो अब चुनाव में हर्याना विधान सभा में बहुत जादा वक्त नहीं है 15 दिनों का वक्त ही शेश है और ऐसे में कुमारी शेल जाके बहाने सियासत काफी गर्मा गई है और तलित कार्ट खेला जा रहा है और बारती जंता पाटी ने घेरा है कॉंग्रेस को कुमारी शेल जाके बहाने वहीं BSP ने भी कॉंग्रेस पर निशाना साधा है लेकिन कॉंग्रेस कह रही है कि BJP अपना घर समाले पहले तो शेल जाको BJP के आपर पर बोल ये कॉंग्रेस सारे कॉंग्रेस के नेटा मिल्जुद के चुनाव ये लड़ेंगे और सभी आपको चुनाव परचार में दिखेंगे ये लोग हमारी चिंता बहुत कर रहे है उनकी चिंता पहले करने दो ना वहां इतना फूट हो रहा है इतने लोग चोड़के चले गए बहुत से लोग पार्टी चोड़के इंडिपेंडेंट है रहे पहला अपना घर समालो बात में हमारे घर की हमारे नेवर की चिंता करो और इससे पहले केंद्री मंथी मनुहदाल ने शेलजा को बीज़पी में आने का ओफर देकर हैरान कर दिया सब्सक्राइब करना ये समाज में वर्जित है लेकिन इंपोशन नहीं आए उस बैठ को गलिया तक दिये जो नहीं गरवेट ही अपना राम से एक बड़ा वर्ग आज सोच रहा है कि हम क्या करें हम तो तैयार है इस अपर के लिए आएं दों तैयार रहे हैं वही हनारा के मुख्य मंत्री नायव सैनी ने भी कॉंग्रेस से नराज चलरी शेलजा पर फूले नहीं समाए और क्या कहना है उनका अप सुनवाते है कॉमारी सैल्जा दलित नेता है बड़ी नेता है और कॉंग्रेस पार्टी दलितों को देखकर के कि ये क्यों बढ़ा हो गया उसका सोचन करते हैं उसको दबाने का काम करते हैं पहले ऐसे उक्तामर की दबाई अब खेल जा की बारी है अब खेल्जा की आवाज दबाने में लगे हुए है प्रमत्व वह महिला है मैं इन से कहना चाहूँगा कि दलीच समाज का योगदान बड़ा है आप लोग अगर पैसे वाले हैं उड़ा साथ तो ग्रीव एक्ति की मेहनत है और मेहनत के उपर इस पर देश को आगे बढ़ाता है कॉंग्रेस हांसद प्रमोतिवारी ने आज तक से बातचित में काया कि बीजेपी के साथ वोटर नहीं तो हमारे नेता को बुला रहे हैं कॉंग्रेस के राजसभा में डेपिटी लीडर प्रमोतिवारी सर मनुहर लाल खटर जो केंद्रिय मंत्री हैं वो कह रहे हैं कि कुमारे सेल्जा का अपमान हुआ और ऐसे में आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा कि वो किस तरफ रुक करते हैं यानि कि एक तरह से ओफर भी बीजेपी की तरफ से दिया जा रहा है बीजेपी के पास जनता तो है नहीं किसको ओफर दे तो नेताओं को यह ओफर दे रहे हैं शैलिया जी के साथ मैंने काम किया है। पूरी तरह समर्पित कांग्रिस की एक ऐसी सिपाई हैं जिन पर हमें घर हुए है। हर्याना में हमाराम से दो तहाई बामत हासिल कर रहा है। इसलिए भाजपा घवरा की बोली। और एक बात तो जरू मुझे तकलीफ है। अनुराग जी बिना बोले आपका खना हसम नहीं हूढ होनुग हरे और जनों को सम्मान ऐहीं मिल रहा है。 दलितों को सम्मान नहीं मिल रहा है। और खटर जी आप तो सीदे सीदे के जाड़े आ जबह भाई हमंगरे पास तो कुछ है तुम ही आज़ा। अनुराग जी, भूल गया है त कि कॉंग्रिस के वर्तवान अध्यक्ष भी अन्सूची जाती है। राद जी सबाव में बिरुधी दल के नेता भी अन्सूची जाती है। और ये एक आपके लक्षमन जी थे माल गिंते पकड़ गये थे भूल गये। वहीं कॉंग्रिस प्रवक्ता पवन खेडा क्या कहे रहे हैं। किंद्री मंत्री पर टूट पड़े। सुनिये सरा। अगर राजनीती संभावनाओं का खेल भी है और आशंकाओं का भी खेल है। अगर उनके मन में थोड़ी सी भी आशंका है कि हम उन्हें अपनी पार्टी में ले लेंगे खट्टर साब को तो गलत है हम नहीं लेंगे। हमारे दर्वाजे खट्टर साब के लिए बंदे हम जानते हैं वो दुखी हैं बारती जनता पार्टी। जिस तरह से उनको बेयाबरू करके निकाला हर्याना के मुख्यमंत्री पद से आहत हैं वो हम जानते हैं अपमानित महसूस किया लेकिन हमारे दर्वाजे उनके लिए बंद है। बीजेपी कह रही है और बीएसपी भी कह रही है कि निरादर हो रहा है अनादर हो रहा है कुमारी शेलजा काॉंग्रेस कह रही है कि सक्ची सिपाई है वो कहीं नहीं जा रहे हैं लेकिन कुमारी शेलजा क्या कह रही है कोई प्रतिक्रिया कोई रेक्शन अभी तक उनका साम भी वो एपसेंट थी क्योंकि शुरू से वो कहा थी को इलेक्शन लड़ना चाहती हैं क्यों हो सीम नहीं हो सकती उन्होंने बोला कि हाँ हर बंदा हर बंदे का ये अमबिशन होता एम होता और वो भी टिकट चाहती है लेकिन जब टिकट एलोकेशन हुआ तो किसी भी मेंबर सिंगोड़ा फॉर्मर चीप मिनस्ट रहे हैं कुमारी शैल्जा ने वेंबिशन दिखाया तक हमें सीम बनूगी और इसी को देखते हुए और उनकी एपसेंस को देखते हुए कैमपेंज से लगातार बीजेपी अटैक किया है और खटर ने भी यही ऑफर इसे लिए दिया ह हाना कि कुमारी शैल्जा की तरफ से इस तरह का कोई रिस्पॉंस नहीं आया है हुड़ा भी बोलते हैं आज दपिंदर हुड़ा ने भी बोला कि कॉंगर्स के लिडर युनाइटेड है युनाइटेड हो के ही एलेक्शन लड़ रहे हैं और बहुत जादा एक दूसे के खि लेकिन डेफिनेटली ओपोजिशन इसका फाइदा उठा रही है और खटर ने तब ही ओफर दिया है ठीक है असीम आपका बहुत बहुत शुक्रिया है इस कबर पर जानकारी पहुचारे के लिए